हेलो दोस्तों, मैं आपके फ्रेंड Suriinder Kaur, स्वागत है आपका हमारे चैनल Fhine Occullt Science में। दोस्तों, आज मैं री मैरिज के बारे में बात करने लगी हूँ कि दोबारा शादी होगी या नहीं होगी, ये चार्ट से किस प्रकार हम लोग देखेंगे। दोस्तों, तो आपने किस तरीके से देखना है, तो सबसे पहले दोस्तों आपने डी वन चार्ट को लेना है, आपने लगन चार्ट को लेना है, लगन कुंडली को। ठीक है दोस्तों, तो आपने किस तरीके से देखना है इसको। यदि डी वन चार्ट के अंदर सेवन्थ हाउस का लोड, अब आपकी कुंडली कोई भी लगन की हो सकती है एक से बारह तक, तो डी वन चार्ट आपने लिया तो जो भी आपके लगन कुंडली है, लगन कुंडली में सेवन्थ हाउस का लोड यदि तीन छः नौ बारह नंबर की राशि में बैठा हुआ है और यही डी वन का सेवन्थ हाउस का लोड डी नाइन चार्ट में भी तीन छः नौ बारह नंबर की राशि में बैठा है तथा डी नाइन चार्ट में, क्योंकि वैदिक से जब हम लोग कंफर्मेशन लेते हैं तो हम डी नाइन चार्ट को भी ज़रूर देखते हैं दोस्तों। इसी तरीके से दोस्तों आप देखिए डी नाइन चार्ट में यदि सेवन्थ हाउस का लोड द्विस्वभाव राशि तीन छः नौ बारह नंबर की राशि में बैठा है तो हंड्रेड परसेंट कंफर्मेशन दे दीजिए कि भाई सामने वाले व्यक्ति की दोबारा शादी होगी ही होगी। किस तरीके से दे, देखना है मैं आपको दोबारा रिपीट कर रही हूँ यहाँ पर। सबसे पहले आपने अपना लगन चार्ट उठाया, लगन चार्ट में आपने सेवन्थ हाउस का लोड देखा कौन बना हुआ है, यदि वह तीन छः नौ बारह नंबर की राशि में बैठा है तथा सेम यही प्लेनेट डी वन का प्लेनेट डी वन का सेवन्थ हाउस का लोड न ये नवमांशा चार्ट में मीन्स डी नाइन चार्ट में आपका तीन छः नौ बारह में बैठा हुआ है। दूसरा हो गया दोस्तों ये रूल हमारा। तीसरा रूल क्या है, डी नाइन चार्ट में जो भी आपका सेवन्थ हाउस लोड बना हुआ है यदि वह तीन छः नौ बारह नंबर की राशि में जाकर बैठ गया है तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन दे दीजिए कि सामने वाले व्यक्ति की दोबारा शादी होगी ही होगी। दोस्तों अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों कल से हम लोगों का एस्ट्रो वास्तु की क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं और दोस्तों एवरी संडे हम लोगों की, अब संडे से हम लोगों की ये जो भी हमारी क्लासेस रहेंगी, एक्टिवेशन की क्लास हमारी संडे को स्टार्ट हो रही है बारह बजे। दोस्तों अगर कोई भी ये क्लासेस लेने का इच्छुक हो तो नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों आज से हमारी केपी एस्ट्रोलॉजी की क्लास स्टार्ट हुई है, अगर कोई ज्वाइन करना चाहता है तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकता है। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.